नमस्कार, मैं कशिश, स्वागत है आपका news10India में। जैसा कि सभी को मालूम है कि तालिबान का Afghanistan पर पूरे तरीके से कब्जा हो चुका है। भले ही सुनने में ये बात कितनी भी अजीब लगे, लेकिन सच्चाई यही है। लेकिन यह बात सोचने वाली आती है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है। कुछ हजारों की तादाद में लड़ाकों से पूरा एक मुल्क जिसकी जनसंख्या तीन करोड़ अस्सी लाख और वहाँ के सैनिकों की संख्या एक लाख पचानवे हजार से भी ज़्यादा है। लेकिन ये क्यों हुआ, इसके पीछे का असली कारण क्या है और आखिर ये तालिबान क्या है? इसके लिए हमें Afghanistan के इतिहास को जानना होगा और समझना होगा ऐसी क्या घटनाएं इतिहास में घटी है जिसने Afghanistan को आज इस मुकाम पर ला खड़ा कर दिया है। आपको बताते हैं 1979 में Afghanistan में नूर मोहम्मद की सरकार थी और विचारधारा भी कम्युनिस्ट थी। वहीं नूर मोहम्मद ताराकी के साथ ही नेता हफीजुल्लाह अमीन, हफीजुल्लाह अमीन और नूर मोहम्मद में राजनीतिक खींचातानी चलती रहती थी। उसी समय Afghanistan के पड़ोसी देश ईरान में मोहम्मद रजा का तख्ता पलट हुआ था। मोहम्मद रजा मॉडर्न और लिबरल विचारधारा के थे, जो बात कट्टरपंथी इस्लामिक नेताओं को जमी नहीं थी। इसी घटना से प्रभावित होकर हफीजुल्लाह अमीन भी सत्ता खोने का डर बना हुआ था और इस डर को और अपनी सत्ता बनाए रखने के लिए उन्होंने तुष्टिकरण को अपनाना ज़्यादा बेहतर समझा। इसमें उन्होंने कट्टरपंथी इस्लामिक नेताओं को अपने साथ लाने की कोशिश की और कम्युनिस्ट विचारधारा से दूर होकर एक बीच का रास्ता निकालने की सोची। लेकिन यह बात सोवियत संघ को नागवार गुजरी। सोवियत संघ किसी भी कीमत पर कम्युनिस्ट विचारधारा को दूसरे पायदान पर नहीं देखना चाहते थे। यह वही समय था जब विश्व पलट कर America और सोवियत संघ के बीच कोल्ड वॉर चल रही थी। दिसंबर 1979 सोवियत संघ की सेना Afghanistan आती और हफीजुल्लाह का तख्ता पलट कर बाबरक का एक नया संविधान लाते हैं, जिसके अंतर्गत सिंगल पार्टी सिस्टम को हटा मल्टी पार्टी सिस्टम और राइट टू स्पीच जैसे लिबरल सोच को जगह मिलती है। लेकिन यह बात सोवियत संघ के धुर विरोधी America को कतई हजम नहीं होती। पहले ही सोवियत संघ America को वियतनाम और इथियोपिया जैसे दो बड़े घाव दे चुका था। सोवियत संघ से बदला लेने के लिए America ने अमेरिकी इंटेलिजेंस इतिहास का सबसे बड़ा ऑपरेशन शुरू किया। ऑपरेशन साइक्लोन था, जिसका बजट पाँच लाख यूएस डॉलर था। इस ऑपरेशन के अंदर America ने मुजाहिदीनों को लेटेस्ट हथियार और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल और अथा पैसा देना शुरू कर दिया। इससे Afghanistan में उथल-पुथल बच गई, मच गई थी। 1988 Afghanistan में एक नया सवेरा लेकर आई। राष्ट्रपति मोहम्मद नजीबुल ने Pakistan के साथ एक जिनेवा अकॉर्ड साइन किया, जिसके अंतर्गत Pakistan और Afghanistan एक दूसरे के आंतरिक मामले में दखल नहीं देंगे। इसी के साथ सोवियत संघ Afghanistan से अपनी सेना वापस बुला लेगा और America मुजाहिदीनों को देने वाली मदद रोक देगा। अफगानिस्तानियों को फिर एक नया संविधान मिला, नए सिरे से चुनाव हुए और मोहम्मद नजीबुल्लाह दोबारा सत्ता में आए। सत्ता में आने के साथ ही मोहम्मद नजीबुल्लाह अच्छी तरह से समझ गए थे कि Afghanistan में विकास करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। उन्होंने सोचा कि सबसे पहले एक स्थिर सरकार बनाई जाए और शांत माहौल की आवश्यकता को पूरा किया जाए, लेकिन दूसरी तरफ America ने सोवियत संघ के साथ हुए करार का उल्लंघन किया और मुजाहिदीन को देने वाली मदद कभी नहीं रोकी। वहीं 1996 आते आते यह मुजाहिदीन कई पाकिस्तानी आतंकियों और अफगानिस्तानियों रिफ्यूजियों के साथ मिलकर एक खतरनाक संगठन तालिबान बना चुका था, जिसे खुली तौर पर Pakistan और सऊदी अरब का समर्थन था। वहीं सितंबर 1996 में तालिबान का Afghanistan पर कब्जा हो जाता है और पूरे Afghanistan पर शरिया कानून लागू कर दिया गया। वहीं शरिया कानून के अंतर्गत अफगानी जनता पर कई तरह के प्रतिबंध भी लगा दिए गए थे। यहाँ तक कि cinema, TV, football, chess, music और इंटरनेट आदि इन सभी गेमों को बैन कर दिया गया था। लेकिन वही महिलाओं की बात की जाए तो शरिया कानून के तहत कड़े प्रतिबंध लगाए गए थे, जिसमें 10 साल से बड़ी लड़कियां पढ़ाई नहीं कर सकती। वही महिलाओं को इस बात पर मार दिया जाता था अगर बुरखे में से उनकी चप्पल तक दिखाई दी। इस तरीके से लगातार लोगों को परेशान किया जा रहा था और ख़ास करके महिलाओं को परेशान किया जा रहा था। उनका कहना था अगर महिलाएं घर से बाहर जाती है तो किसी न किसी पुरुष के साथ उनको जाना चाहिए और छोटी-छोटी बातों पर ही शरिया कानून लागू कर दिया जाता था। बता दें 11 सितंबर 2001 को आतंकी संगठन अलकायदा ने America पर बड़ा आतंकी हमला किया। America हर हाल पर अपने ऊपर हुए इस आतंकवादी हमले का बदला लेना चाहता था। अलकायदा का सरगना और 9/11 का मास्टरमाइंड ओसामा बिन लादेन Afghanistan में छुपा था, जहां इसे तालिबानी सरकार का पूरा समर्थन भी मिल रहा था। इसी सबके बीच Afghanistan में एक ऐसा संगठन मजबूत हो रहा था जो तालिबान के खिलाफ लड़ रहा था। इस संगठन का नाम था नॉर्दर्न अलायंस। अपने ऊपर हुए हमले का बदला लेने के लिए America ने अपनी सेना Afghanistan भेजी थी, जहां ऑनलाइन के साथ मिलकर काफ़ी हद तक America ने तालिबान का सफाया भी कर दिया था। फिर 2003 में Afghanistan में फिर से चुनाव हुए और हामिद करजई वहां के राष्ट्रपति बने। Afghanistan में फिर एक नया संविधान आया और 2003 में ही भारत ने भी Afghanistan के साथ मिलकर रिश्ते मजबूत कर लिए थे। भारत ने Afghanistan के साथ मिलकर 3 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया था, लेकिन America और Afghanistan की लगातार कोशिशों के बाद भी तालिबान का पूरी तरीके से ख़त्म नहीं होना काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो रहा था। 2013 में America ने Afghanistan ने शांति के लिए तालिबान से बातचीत शुरू की, लेकिन तब सन 2020 में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान में कहा कि जब अब America Afghanistan से अपनी आर्मी वापस बुला रहा है और यह पेशकश अमेरिकी लिहाज से जायज़ भी थी, क्योंकि अमेरिकी सरकार पर जनता का खासा दबाव था। America Afghanistan में 60 लाख करोड़ डॉलर खर्च कर चुका था। इसी के साथ तालिबान लड़ाकों के साथ लड़ते हुए America अपने 2000 से ज़्यादा सैनिक की जान भी गंवा चुका था। अगस्त 2021 में अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्डन ऐलान कहते कि Afghanistan में से अमेरिकी सेना वापस बुलाई जा रही है, लेकिन Afghanistan से तालिबान का पूरा सफाया कभी हुआ ही नहीं। तालिबान बार बार अफगानी और अमेरिकी सेना के खिलाफ लड़ते रहे हैं। अब जब अमेरिकी सेना Afghanistan से वापस जा रही है, तब एक बार फिर से Afghanistan पर पूरी तरह से तालिबान का कब्जा हो चुका है। अफगानी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, कई राजनेता और रसूख वाले लोग Afghanistan छोड़कर दूसरे देश जा रहे हैं और एक बार फिर Afghanistan की जनता तालिबान के शरिया कानून के अंधकार में जीने को मजबूर हो गई है। ऐसे में क्या विश्व के देशों और यूनाइटेड नेशन की कोई जिम्मेदारी नहीं? भारत को क्या Afghanistan का साथ देना चाहिए या बाकी देशों की तरह मूक दर्शन बने रहना चाहिए? अपना जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको ये जानकारी कैसी लगी।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।